विकास आप कैसे देखते हैं और आपको भी लगता है कि ओवरॉल ट्रेंड यहाँ पर अब चेंज होता वा नजर आ रहा है क्योंकि बागजार को और भी स्ट्रॉंग एक्सपेक्टेशन्स हैं कि चाइना स्टिमलस मेजर इस महीने में तो पक्के तो और पर आएंगे तो वो स में बोला कि कॉपर में 740 का जो जोन है न वो एकदम से कंविंसिंग ली प्रेक हुआ है मैं भी उसी जोन को देख रहा था उस जोन के ओपर सिस्टेन कर गया तो अब यह चेंज इन पॉलरेटी के साब से कॉपर में 738 से 40 का जो जो जोन है यह भी सबूर्ट का का काम करेगा और उपर में यह तेजी बरकरार रहेगी कॉपर में मैं आने वाले दिनों में 769 और 785 तक का लेवल इमेडियेट देख रहा हूँ तो कॉपर में यह तेजी बरकरार रहेगी और बाकी पेस मेडल की भी बात करो तो जिंक अभी बहुत अच्छा लग रहा है यह 229, 231 तक ज जुलाई में देखने को मिले चांदी में 7.5% की तेजी यहां पर रही क्लस्टर है 75,500 का इसके उपर जैसे चांदी चैलेगा तो 76,500 और 77,200 का जो निये इजिली दिखा देगा तो चांदी में नजरीया बुलिस का यह है तिपली जी कच्छे तेल पर नजर डालना जरूरी है क्योंकि यहां पर अच्छी कट्स की बात की जा रही है जिस तरह से डिमांड बहतर होते वे नजर आई है speculative long positions यहां पर भी चड़ी है आपको लगता है यहां से और बड़त august का महीना दिखा पाएगा पारी जी अगेश्क का महीना भी कुरूड में तेजी ही रहेगा थोड़ा सा बाई उन डिप्स का रंडिती रहेगा थोड़ा सा डिप्स में अगर यह 6550 यह 6600 तक के नीचे आ जाता है तो कुरूड में बाई करके ही चलना चाहिए पाइर एंड में टार्गेट 6950 और 7100 तक का कुरूड में दिख रहा है तो कि कुरूड में टेक्निकल चार्ट पे बहुत अच्छा ब्रेकाउट चल रहा है वीकली में भी एक ब्रेकाउट अभी बना है लोगर सपोर्ट से तो तेजी अभी बनी रहेगी कुरूड में थोड और डिफ्स पे वाई करके 6950 और 7100 का टार्गेट हम लोग रूट पर रखेंगे पड़ावर सेक डॉलर इंडेक्स पर भी राय ले ले लेते हैं विकास के विकास क्या वीव है आपका लगातार हाला कि दूसरा मेहिना है जब हमने डॉलर इंडेक्स में थोड़ी से नर्मी लेगेटिव बायस पर ही रहेगा और 100-1 के उपर में भी यह थोड़ा सा अब चिंता कर रहा है कि उपर के तरफ जाने की कोसिस कर रहा है तो रेंज में भी इसमें 100-103 के बीच कहीं देख रहा हूं इन दिनों पर तो दोनों में से आइधर साइट रिकाउट होगा तभी द रेंड बन सकता है